नागरिकों को सुरक्षित रास्ता देने के लिए रूस तैयार हो गया है। मारियापोल और वोलनखोवा में सीज फायर नागरिकों के निकलने के लिए एक पैसेज दिया जा रहा है, यानी सीज फायर का ऐलान किया जा रहा है दो इलाकों में, मारियापोल और वोलनखोवा में, ताकि जो नागरिक है बाहर निकल सके। हमने आपको बताया है कि अब जो अगली लड़ाई है वो जा रही है मारियापोल में। मारियापोल को कब्जे में लेने की तैयारी शुरू हो गई है और इसी वजह से ये लिखा है।
ये ये अभी तक की सबसे बड़ी खबर है। Russia ने डिक्लेयर किया है सीज फायर Ukraine में छह बजे से ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर देने के लिए, यानी जो लोग फंसे हुए हैं उन सबको सुरक्षित निकालने के लिए। अब यह खबर स्पुतनिक के हवाले से आ रही है। Russia ने सीज फायर किया है छह बजे से ताकि ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर सेटअप किया जा सके और सुरक्षित वहां से लोगों को निकाला जा सके।
जी। बिल्कुल, Russian state affiliated media Sputnik के हवाले से ये जो खबर सामने आई है ये एक बहुत बड़ी खबर है। और जो बात मनीष आप भी कह रहे हैं, हमारे डिफेंस एक्सपर्ट्स भी लगातार कह रहे हैं और पिछले दिनों, कई दिनों से IndiaTV भी कह रहा है कि मकसद किसी भी सिविलियन की जान लेना नहीं है।
बिल्कुल ज्योत्सना, इसमें एक चीज मैं ऐड करना चाहता हूं क्योंकि ये बहुत बड़ी खबर इसलिए हो जाती है क्योंकि हम जिस बातचीत का जिक्र कर रहे थे, क्योंकि लगातार जो दो राउंड्स की बातचीत हुई है Russia और Ukraine के बीच में, उसमें दूसरे दिन जो बातचीत हुई थी उसमें बड़ा फैसला हुआ था, सहमति बनी थी कि ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड के लिए सीज फायर किया जाएगा, उनको पैसे दिया जाएगा। और देखिए कि जो बातचीत हुई थी, जो एग्रीमेंट हुआ था बेलारूस में रूस और Ukraine के डेलीगेशन के बीच, उसको आज अमल में लाया गया है। और छह बजे से अब सीज फायर का जो ऐलान किया गया है यह बताता है कि बातचीत में कंस्ट्रक्टिव बात सामने आई है।
और ये पूरा फोकस इस समय वहां स्थानीय लोगों के लिए है, जो लोग इस समय फंसे हुए थे। उसके अलावा जो सिविलियंस के साथ साथ भारतीय मूल के लोग वहां पर हैं, दूसरी कंट्रीज के लोग हैं, ताकि उनको सेफ पैसेज दिया जा सके। हमारे साथ former ministry of home affairs के सिक्योरिटी एडवाइजर ब्रिगेडियर अग्रवाल हैं। सर, इस समय तस्वीरों में जो दिख रहा है और खासतौर पर यह फैसला स्पुतनिक के हवाले से, कितनी बड़ी खबर?
निस्संदेह ये एक बड़ी खबर है। पहले भी परसों रात, कल सवेरे खबर थी ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर की, और अब ये भारतीय समय के अनुसार आज रात साढ़े ग्यारह बजे से लागू होगा, जिससे कि Russia की रणनीति बिल्कुल स्पष्ट है कि वो किसी तरीके का अवॉइडेबल कोलैटरल डैमेज मिनिमाइज करना चाहते हैं।
बिल्कुल, कोलैटरल डैमेज को मिनिमाइज करने की कोशिश है।
श्रीवास्तव सर।
श्रीवास्तव सर, मैं अपना सवाल लेकर आपके पास आ रही हूं। अब हमने देखा है कि ये एक पैसेज तो मिल गया है बहुत सारे, लेकिन Ukraine में ऐसे भी लोग हैं, उनका नंबर कम हो सकता है, जो यूक्रेनियन फोर्सेस और गवर्नमेंट के साथ खड़े हैं, हथियार ले लिया है, क्या वो लोग भी सेफ पैसेज के जरिए बाहर निकलेंगे?
देखिए, ऐसा है, हम देख रहे हैं पिछले दस दिनों में जितनी भी लड़ाई हुई है उसमें प्रेसिशन म्यूनिशन से इस्तेमाल किए गए हैं।
जी।
कोई ऐसा बैलिस्टिक मिसाइल वगैरह नहीं इस्तेमाल किया गया जिसमें कि नॉन प्रेसिशन हो, जिसको हम डम म्यूनिशन बोलते हैं। तो डैमेज जो हो रहा है, कोलेटरल डैमेज को अवॉइड करने की पूरी चेष्टा हो रही है। दो बातें साफ होती हैं इस चित्र को देखने के बाद कि जो यूक्रेनियन जो नागरिक हैं उनको भी रशियन फौजों से उतना डर नहीं है जितना कि वॉर जोन में होना चाहिए।
यानी इस समय की सबसे बड़ी खबर एक बार हम आपको फिर से बता दें, अभी से करीबन 40 मिनट पहले यानी ठीक साढ़े ग्यारह बजे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से और Ukraine के टाइम 6 बजे से इस समय ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर के लिए Russia ने सीज फायर किया है ताकि मारियापोल और आसपास के जो एरियाज हैं वहां से भारतीय मूल के जो स्टूडेंट्स यहां पर फंसे हुए हैं, वहां के लोग हैं, सिविल लोग हैं, उन सबको सुरक्षित निकाला जा सके। तो ये अभी की बड़ी खबर है स्पुतनिक के हवाले से, रशियंस ने सीज फायर किया है ताकि जो इस समय वहां के स्थानीय लोग और साथ में भारतीय मूल के लोग हैं उनको सुरक्षित पैसेज दिया जा सके ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर के तौर पर।
बिल्कुल मनीष, ये बहुत बड़ी खबर है कि साढ़े ग्यारह बजे, यानी कि जो इंडियन टाइम के हिसाब से साढ़े ग्यारह बजे, अब से करीब करीब हम कह सकते हैं कि 40 मिनट पहले इसकी शुरुआत हो चुकी है। इसका सबसे बड़ा इंपैक्ट ये होगा कि जो हम कह रहे हैं सुमी में या फिर खारकीव में हमारे स्टूडेंट जो फंसे हुए हैं उनको अब इस सीज फायर के दौरान रशियन बॉर्डर तक पहुंचाया जा सकता है, वो पहुंच सकते हैं और अलग-अलग इलाकों में जो लोग फंसे हुए हैं वो निकल सकते हैं। लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात यह आ जाती है कि जो डेलीगेशन लेवल टॉक्स हुए थे, डेलीगेशन लेवल टॉक्स में Ukraine और रूस के बीच ये सहमति बनी थी कि ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड के तहत फ्री पैसेज दिया जाएगा और उसी के तहत आपको बता दें कि यह बड़ा कदम उठाया गया है। जिस वक्त रूस की सेना कीव पर हमले कर रही है, खार्किव पर हमले कर रही है या फिर हम कह सकते हैं मारियापोल पर हमले कर रही है, उस वक्त स्ट्रेटेजिकली रोक दिया गया है सिर्फ इसी वजह से क्योंकि जो बातचीत हुई थी जिसमें सहमति बनी थी उसको अमल में लाया जा रहा है, जो एक संकेत भी देता है कि बातचीत जो चल रही है वो कंस्ट्रक्टिव दौर पे पहुंच सकता है और हो सकता है कि इस लड़ाई का सॉल्यूशन बातचीत के जरिए भी निकल सकता है।
एक बार फिर से हम आपको बता दें, अभी साढ़े ग्यारह बजे यानी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से साढ़े ग्यारह बजे से पूरे Ukraine में इस समय सीज फायर है और यह बड़ी खबर स्पुतनिक के हवाले से आ रही है।
मनीष, इसी खबर से जुड़ा एक ताजा अपडेट मैं दे देती हूं। जैसा कि आप बता भी रहे हैं, रूस ने सीजफायर का ऐलान किया है। पूरे Ukraine में सीजफायर का ऐलान किया गया है। मतलब पूरे Ukraine में आज कुछ वक्त के लिए कोई गोली नहीं चलेगी, कोई मिसाइल नहीं दागी जाएगी। युद्ध के दसवें दिन ये राहत भरी खबर सामने आई है और ये इस लिहाज से भी महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि दोनों देशों के बीच जो बातचीत हुई थी उसका नतीजा इस खबर से सामने आ रहा है।
इसमें सबसे बड़ी बात जो डिप्लोमेसी है, भारतीय डिप्लोमेसी, जिसमें भारतीयों को सेफ पैसेज से देखने के साथ साथ उनको सुरक्षित निकालने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने व्लादिमीर पुतिन से बात की थी, व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से बात की थी, उसकी जीत होती दिखाई दे रही है। ठीक छह बजे यानी रशियन टाइम के हिसाब से छह बजे और यहां के टाइम के हिसाब से साढ़े ग्यारह बजे से अभी पूरे Ukraine में इस समय सीज फायर है, यानी रशियन आर्मी एक भी गोलीबारी नहीं करेगी। ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर देते हुए सुरक्षित तरीके से वहां के लोगों को एक सुरक्षित ठिकानों तक पहुंचाने के लिए देगी। वहीं दूसरी बड़ी खबर यह भी है कि Russia अब इसको कॉरिडोर देगा ताकि कीव, सूमी, खार्किव में जो लोग फंसे हुए हैं और खासतौर पे जो रशियन बॉर्डर के बेहद करीब है वो सेफ पैसेज के तौर पे Russia आ सके और भारतीय वायुसेना का I L के द्वारा उन्हें भारत सुरक्षित ला सके। तो पूरे पिछले 10 दिनों से जहां पे लगातार 240 घंटे से लगातार इस समय यूक्रेन वर्सेस Russia की जो जंग थी, जिसमें अलग-अलग तरीके से मिसाइल से लेकर आईसीबीएम तक को दिखाया गया और उससे न्यूक्लियर वॉरहेड से लेकर जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है उन सब पर उनको दिखाया गया। Russia ने अपनी पावर दिखाई तो Ukraine ने जवाब दिया, उस पर अब विराम है, यानी सीज फायर है पूरे Russia में इस समय, पूरे Ukraine में इस समय, और कहीं से भी कोई गोलाबारी नहीं होगी।
तो ये बड़ी खबर आपको बता दें कि युद्ध के दसवें दिन की सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ा डेवलपमेंट यह है कि 10 दिन युद्ध लड़ने के बाद आखिरकार रूस ने सीज फायर का ऐलान किया है। पूरे के पूरे Ukraine पर यह सीज फायर लागू होगा, किसी भी इलाके में अब गोलीबारी नहीं होगी। ये एक बड़ा सा हम कह सकते हैं कि एक पैसेज दिया गया, टाइम दिया गया कुछ घंटों का, जिस वक्त में जहां जहां लोग फंसे हुए हैं वो बाहर निकल सकते हैं। खासतौर पे जो बड़ी तादाद में फॉरेन यहां पर स्टूडेंट्स हैं या फिर फॉरेन नेशनल्स यहां पर मौजूद हैं वो बाहर निकल सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि इसमें जो भारतीय फंसे हुए थे खार्किव में या सुमी में, जिसका जिक्र हम कर रहे थे, अब वो भी एक सेफ पैसेज के जरिए रशियन बॉर्डर तक पहुंच सकते हैं।
और ये सोचे समझे तरीके से किया गया सीजफायर है। टैक्टिकल हॉल्ट के तौर पर इस समय एक्सपर्ट्स इसे रशियन स्ट्रेटेजी के साथ देख रहे हैं, जहां पर जो लोग इस समय फंसे हुए हैं करीबन 2000 की संख्या में भारतीय मूल के स्टूडेंट्स भारतीय वहां पर हैं, उन सबको सुरक्षित पैसेज मिलेगा। दूसरी कंट्रीज के जो लोग हैं उनको पैसेज मिलेगा और इसका नाम दिया गया है ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर। इसका मतलब बिल्कुल क्लियर है कि जो बड़े एरियाज इस समय कीव, सुमी, खार्किव, खेरसों और जो बाकी एरियाज हैं वहां पर, और जिस तरीके से रशियन आर्मी ने रीइंफोर्समेंट लेते हुए मेलिटोपोल और जो आगे के एरियाज हैं उन सभी एरियाज को अब ब्लॉक करते हुए सीज फायर कर दिया है।
बिल्कुल श्रीवास्तव सर, मेरा आपसे ये सवाल है कि सीज फायर कर दिया गया है, कुछ वक्त तक किया गया है, वो वक्त कितना है, कितने घंटे हैं, फिलहाल वो सामने नहीं आया है, लेकिन इसका मतलब Russia के हिसाब से हम ये भी समझें कि जैसे ही आम नागरिक सिविलियन इस पैसेज के जरिए जाएंगे बाहर, कीव की चढ़ाई और तेज हो जाएगी।
आ, आ, रूस अपनी मंशा को साफ करना चाहता है कि कोई भी कोलेटरल डैमेज नहीं हो, कोई ह्यूमन लॉस जो अननेसेसरी है वो नहीं हो। इस बात को विश्व के सामने रखने के लिए ये सीज फायर किया गया है। इसका मतलब मैं ये नहीं समझता हूं कि ये टैक्टिकल सीज फायर है। अगर इसके बाद भी बात शांति वार्ता में नहीं बनती है, रूस फिर अपने हमलों को जारी करेगा। ये कितने वक्त का है वो अभी पता नहीं चला है, लेकिन जब सीज फायर का ऐसा कॉरिडोर दिया जाता है जो पूरे Ukraine में होगा तो ये कम से कम 6 से 10 घंटे का होना चाहिए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।